Hello friends, welcome to stock market tricks. So आज का जो टॉपिक है वो nifty की एनालिसिस है। तो चलिए चलते हैं हम कल के दिन में क्या-क्या लेवल्स आ सकते हैं nifty में, हम देखते हैं चार्ट्स पे और समझते हैं लॉजिक के साथ। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्या किया हुआ है, वन घंटे का, एक घंटे का टाइम फ्रेम मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है। सो, आज के दिन में nifty में क्या हुआ, जैसे nifty आज ओपन हुई, हम एक बार फाइव मिनट के चार्ट पे जाते हैं और आपको मैंने हमेशा बोला है कि या तो गैप अप हो या फिर गैप डाउन हो, आपको थोड़ा सा वेट करना होता है कि मार्केट एक बार सस्टेन हो जाए, देन हमको कोई एंट्री लेनी है। तो आप देखिए ये हमारी नाइन फिफ्टीन की पहली कैंडल है और हमने जो कल लेवल्स ड्रॉ किए थे, आपने अगर मेरा कल का वीडियो देखा होगा तो मैंने वहाँ पे आपको लेवल्स बताया था कि nine three nine zero, nine four double zero वाला जो एक लेवल है nifty के लिए अच्छा खासा एक रेजिस्टेंस जोन है और वहाँ पे कॉल साइड में जो ओ आई ऑप्शन इंटरेस्ट थे बहुत ज़्यादा थे, वहाँ पे फिफ्टीन लाख के आसपास थे आई थिंक, और वहाँ पे बहुत अच्छा एक रेजिस्टेंस जोन था। तो nifty जैसा आज ओपन होती है गैप अप के साथ और फिर ये 10 बजे के आसपास आते आते तक थोड़ी सी नीचे चली जाती है और आप देखेंगे बार बार इस लेवल को ये टेस्ट कर रही थी। तो जब भी कोई भी लेवल टेस्ट होता है बार बार, या तो रेजिस्टेंस हो या फिर सपोर्ट हो, तो वो वीक हो जाता है, वो वीक हो जाता है और या तो वो ब्रेक हो जाएगा, अदरवाइज वहाँ से गिरेगा। तो ब्रेक होने के चांसेस कम हो जाते हैं क्योंकि वो बार बार टेस्ट करता है और वहाँ से वो गिरता है नीचे की तरफ। और ऊपर से हमारा जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी था नाइन फोर डबल जीरो के आसपास। तो आप देखेंगे कि यहीं से जो मार्केट है हमारी नीचे की तरफ गिरी है, कितनी अच्छी तरीके से फ्री फॉल हो गई है। और फ्री फॉल क्यों हुई है और यहाँ से फिर इसने क्यों बाउंस किया है और ये जो ट्रेंड लाइन है मैंने किस टाइम फ्रेम पे बनाया हुआ है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। आप देखेंगे कि nifty जो है बार बार इस लेवल पे आती थी और आप देखेंगे यहाँ पे नाइन थ्री के आसपास, नाइन थ्री हंड्रेड के आसपास आती थी और यहाँ से ये बाउंस कर जाती थी। तो ऐसा दो बार आई थिंक हुआ है, यहाँ से आई फिर ये नाइन थ्री फोर जीरो के आसपास गई, तो इस तरीके से दो तीन बार हुआ है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या हुआ, मैंने क्या किया है इस ट्रेंड लाइन को वन आवर में जाके मैंने जो ट्रेंड लाइन है ड्रॉ की हुई है, आप देखेंगे कि सेम उसी ट्रेंड लाइन पे ये सपोर्ट ले रहा था। यहाँ पे देखिए एक हमारा विक टच हो रहा है, दूसरा यहाँ पे टच हुआ और तीसरा यहाँ पे हमारा टच हुआ और फोर्थ, इस तरीके से ये ऊपर की तरफ जा रही थी। और यहाँ से फाइनली क्या हुआ, इसने ब्रेक किया। देखिए हुआ क्या कि एक तो हमारा नाइन फोर डबल जीरो पे इतने ज़्यादा कॉल साइड में लोग बैठे हुए थे। आज भी देखिए आप नाइन फोर डबल जीरो का जो ये हमारा कॉल साइड है जो कि एक रेजिस्टेंस इसको दे रहा है, फोर्टीन लैक्स कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे ऑलरेडी ओपन इंटरेस्ट में बने हुए हैं और आज जो एडिशन हुआ है छः लाख लोग और जो है इसमें ऐड हुए हैं। ठीक है, तो अब अगला जो nifty का टारगेट है वो कहाँ तक हो सकता है कल के दिन में। अब इतना बड़ा कैंडल इसने बनाया है, फ्री फॉल हो गया अब।
और मैंने ये जो लेवल्स है सारे मेरे telegram channel पे सारा कुछ लाइव में अपडेट किया था। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ telegram channel का जो लिंक है मेरे डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन हो जाइए। और हम लोग वहाँ पे कुछ चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं मार्केट आवर में कि कहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आ सकता है, कहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस आ सकता है। और मेरी जो एनालिसिस होती है वो ईएमए पे भी बेस्ड होती है, तो हम ईएमए भी एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस खोजने की कोशिश करते हैं ईएमए में। तो ईएमए जो होता है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज 100 और 200 का हम एक एनालिसिस लेके चलते हैं कि भैया ये जो है हमारा स्ट्रॉन्ग वाला एक जोन रहता है। तो आप देखेंगे कि हमारा जो ये ब्लैक कलर का, मैं इसको एक बार ब्लैक कर देता हूँ, ओके ब्लैक हो गया, और इसको मैंने रेड कर दिया 100 वाला। तो एक घंटे में आप देखेंगे कि 9327 के आसपास 200 ईएमए हमको सपोर्ट दे रहा था। तभी मैंने वहाँ पे भी बोला था कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट दिख रहा है ऊपर से, जो ओआई थे पुट वाले, पुट साइड में जो हमारे खड़े थे इधर ओपन इंटरेस्ट, आप देखेंगे कि 9300 के आसपास यहाँ पे बहुत लोग खड़े थे, लाइक ग्यारह लाख के आसपास, बारह लाख के आसपास यहाँ पे जो लोग थे यहाँ पे बैठे हुए थे पोजीशन लेके। और ऊपर से चेंज इन ओपन इंटरेस्ट में भी वहाँ पे पाँच छः लाख लोग जो है वहाँ पे ऐड थे ऑलरेडी। लेकिन आज क्या हुआ, आज के दिन में पुट साइड से इतने लोग ने अपनी पोजीशन क्लोज कर दी, मतलब यहाँ पे अब नाम मात्र यहाँ पे अब एक लाइक सपोर्ट हो गया है तिरानवे सौ, अब एक सपोर्ट की तरह यहाँ पे कल के दिन में काम नहीं करेगा, क्योंकि भैया ये जो ओपन इंटरेस्ट में आपको क्लियरली विजिबल हो रहा है कि यहाँ पे जो लोग हैं इन्होंने अपनी पोजीशन यहाँ से क्लोज कर दी है, ठीक है। अब जो अगला हमें एक बढ़िया सा एक सपोर्ट दिख रहा है वो आपको 9000 के आसपास देखेंगे, 14 लैक्स यहाँ पे ओआई है और चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी थोड़ा बहुत है यहाँ पे, तो 9000 के आसपास एक आपको अच्छा खासा एक सपोर्ट दिख सकता है यहाँ पे, जो कि मार्केट एक सपोर्ट ले सकती है थोड़े टाइम के लिए। उससे पहले अगर हम देखें तो 9200 के आसपास आठ लाख बाईस हज़ार कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पे है, तो अगर 9200 ब्रेक हो जाती है, ठीक है, 9200 ब्रेक हो जाती है तो बीच में कोई सपोर्ट है नहीं, 9150 सपोर्ट है नहीं, तो ये 9100 जाएगी एंड देन यहाँ पे थोड़ा सा हॉल्ट लेगी एंड देन 9000 तक ये ईजिली अचीव कर जाएगी निफ्टी, ठीक है। और यहाँ से भी मैंने जो है यहाँ पे लेवल्स आपको बताए हैं। अब क्या हुआ कि हमने किसको क्या किया, एक घंटे में ऐसे ट्रेंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ था, तो हम देख रहे थे कि एक तो निफ्टी हमारा नाइन थ्री डबल जीरो के आसपास पुट साइड से हमें ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे सपोर्ट दे रहा था और ये इस तरह से यहाँ पे फॉर्मेशन हो रहा था कैंडल का इस ट्रेंड लाइन के ऊपर ही।
अगर इसको हम छोटे टाइम फ्रेम पे देखें तो आप देखेंगे कि इस तरीके से यहाँ पे जाती है और यहाँ पे गई और कितने अच्छे तरीके से फिर से नाइन फोर डबल ज़ीरो के आसपास गई मार्केट। तो आसपास हमारे रेजिस्टेंस के आसपास गई और फिर वहाँ इसने यहाँ पे कोई लाइक अच्छा खासा कैंडल नहीं दिया, बाइंग नहीं आई और अच्छा खासा यहाँ पे रेजिस्टेंस भी था, तो इस तरीके से फ्री फॉल हो गई और हमारा ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ और अच्छा खासा बहुत ही बढ़िया एक फ्री फॉल नीचे की तरफ हो गया। तो nifty हमारी जो क्लोज हुई है 9205 के आसपास, तो हम एक बार देख लेते हैं 9200 यहाँ पे थोड़ा बहुत सपोर्ट यहाँ पे अगर आता है तो ऊपर के साइड में अगर हम रेजिस्टेंस देखें तो कहाँ तक जा सकता है ये। तो भैया देखिए ये जो रेजिस्टेंस है आपका 10 लाख यहाँ पे लोग बैठे हैं यहाँ पे। एंड आज जो चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भी आप देख सकते हैं, इतने लोग और ऐड हुए हैं नए लोग। तो भैया तिरानवे सौ पे लोग अच्छे खासा अच्छा खासा यहाँ पे रेजिस्टेंस देने के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है, मार्केट को रोकने के लिए, मतलब मार्केट को यहाँ से ऊपर नहीं जाने देंगे। तो बिरानवे सौ से ऊपर मार्केट एक बार जो है तिरानवे सौ के आसपास आ सकती है और यहाँ से अगर गिरती है तो बिरानवे सौ को ब्रेक करेगी, फिर वहाँ पे अगर सस्टेन नहीं करती है देन ये जाएगी आपको फिर इक्यानवे सौ, ये जाएगी आपको, हाँ एक बार देख लेते हैं यहाँ पे इक्यानवे सौ, हाँ इक्यानवे सौ पे हमारे ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे देखिए थोड़ा सा टाइम ये सपोर्ट देगी इसको, अगर मार्केट इसको सस्टेन करती है देन अब कल वाले दिन में आपको क्या करना है, इसको रिफ्रेश करके देखते रहना है कि कहाँ पे लोग जो है पोजीशन अपनी बना रहे हैं, तो आपको एक आइडिया मिल पाएगा। तो कल के लिए जो लेवल्स हो सकते हैं, मार्केट किस रेंज में घूम सकती है, तो मैंने बता दिया कि अगर बिरानवे सौ सपोर्ट मार्केट को दे देगा तो फिर ये ऑल द वे तिरानवे सौ के आसपास जाएगा और इस यहाँ से फिर ये नीचे की तरफ ही गिरेगा। ये फिर अगर गिरता है तो देखिए बहुत अच्छा जो हमारा एक सपोर्ट यहाँ पे दिख रहा है वो 9000 के आसपास दिख रहा है, ठीक है। तो मार्केट का जो रेंज रहने वाला है कल यही दो तीन सौ पॉइंट के बीच में ही घूमने वाला है। अब मार्केट इतनी ज़्यादा वोलेटाइल है, तीन सौ चार सौ पॉइंट तो ऐसे ही वो चली जाती है, या तो ऊपर या तो फिर नीचे। तो अभी जो फेज मुझे दिख रहा है वो बेयरिश साइड में ही दिख रहा है, जो अच्छा खासा एक सपोर्ट दिख रहा है 9000 के आसपास दिख रहा है। तो मैंने जो ये लेवल्स निकाले हुए हैं, ये निकाले हुए हैं स्विंग लोज से मैंने ये निकाले हुए हैं, उसको भी हम एक बार देख लेते हैं कि जो लेवल्स है, एक घंटे पे गए हम और एक घंटे पे आप देखिए कि हमारा जो सपोर्ट था नाइन थ्री टू सेवन के आसपास, ये भी ब्रेक हो गया। फिर ये हंड्रेड वाला जो हमारा एक सपोर्ट था ये भी ब्रेक हो गया। जो हमारा ये था नाइन टू सेवन वन के आसपास, ये भी ब्रेक हो गया। अब हम दो घंटे में एक बार जाके देख लेते हैं कि हमारा जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पे दिख रहा है। तो भैया सपोर्ट जो है ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है दो घंटे में भी। तीन घंटे में जाके देखें हम, तीन घंटे में भी कोई हमारा ई एम एस सपोर्ट देने के लिए तैयार नहीं है। फिर चार घंटे में जाके देखते हैं तो भी यहाँ पे सब बहुत ज़्यादा ऊपर लेवल्स है, तो भैया ये कंसीडर नहीं होगा, ठीक है।
अब रात भर में क्या होता है, ग्लोबली मार्केट क्या होती है, वर्ल्ड मार्केट कहाँ जाती है, प्लस में रहेगी डाउ फ्यूचर्स या फिर एस जी एक्स निफ्टी कल अगर प्लस में दिखेगा तो भैया थोड़ा बहुत मार्केट जैसे आज हुई थी गैप अप ओपन होती है फिर मार्केट गिरती है। तो उस तरीके से आपको वेट करना है थोड़े टाइम के लिए, मार्केट को सस्टेन होने देने के लिए, देन कोई भी आपको एंट्री करनी है जैसे मैंने आपको बताया है। और सपोर्ट रेजिस्टेंस, और देखिए एंट्री करने की बात आती है तो जहाँ पे एक अच्छा खासा आपको सपोर्ट दिख रहा है या फिर रेजिस्टेंस दिख रहा है, तो जैसे आज के दिन में ही हुआ तो नाइन फोर डबल जीरो के आसपास एक हमें रेजिस्टेंस दिख रहा था, तो थोड़ा बहुत आज के हाई पे हम स्टॉप लॉस लगा के हम इधर एंट्री ले सकते थे। फिर क्या हुआ, एक बार देखिए टेस्ट जो सपोर्ट होती है ना एक बार में ब्रेक नहीं होती है, उसको मार्केट दो तीन बार टेस्ट करता है, उसको वीक बनाता है, तभी हम वहाँ से नीचे की तरफ गिरते हैं, फॉल होता है मार्केट। तो वहाँ से आप एक क्या कह सकते हैं, वहाँ से आप एक चांस ले सकते हैं बाई करने के लिए सपोर्ट पे। लाइक तिरानवे सौ के आसपास आई तो यहाँ से हमने बाई कर लिया। फिर से एक सौ पॉइंट का मूव यहाँ पे देख लीजिए, फिर यहाँ पे थोड़ी नीचे आती है, इस तरह से मार्केट एक रेंज में यहाँ पे घूमने लगी और जैसे ही हमारा ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुआ तो ये फिर नीचे की तरफ ये जाने लगी, ठीक है। अब मार्केट कल के दिन में क्या होगा, अब देखिए इस तरीके से अगर मार्केट जाती है, मैं आपको एक बार ऐसे ब्रश से दिखा देता हूँ, जैसे इस तरीके से मार्केट गैप अप होती है, यहाँ कैंडल बनाया इसने, फिर इस तरीके से ऐसे जाती है और हमारा ऊपर से ट्रेंड लाइन भी बनते हुए आ रहा है। तो इस तरीके से तिरानवे सौ के आसपास मार्केट आएगी और तिरानवे सौ पे आपने देखा है कितना ओपन इंटरेस्ट हमारा कॉल साइड में है और इस तरीके से फिर ये नीचे गिरेगी, ठीक है, इस तरीके से फॉल होगा ये मार्केट। ओके, तो कल के दिन में जो टारगेट्स हैं हमारे, ये देखिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी ड्रॉ किए हुए हैं। जो मार्केट जो बंद हुई है नाइन टू डबल जीरो के आसपास, तो पहला जो टारगेट है हमारा ये नाइन वन फाइव जीरो के आसपास रहेगा। एक बार हम इसको ठीक से मैच कर लेते हैं, ठीक है। तो ये नाइन वन फाइव जीरो के आसपास पचास पॉइंट का ये मूव रहेगा। नाइन टू डबल जीरो से अगर मार्केट गिरती है तो ये रहेगा। और फिर उसके बाद कहाँ पे हमारा एक अच्छा खासा एक सपोर्ट दिख रहा है जहाँ से मार्केट उठी है, तो आप देखिए यहाँ से ये हॉरिजॉन्टल लाइन मैंने यहाँ से ड्रॉ किया और इस देखिए इस रेंज में मार्केट यहाँ पे बहुत बार यहाँ से उठी है, तो ये हमारा eight nine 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 thousand के आसपास आ रहा है। उससे पहले अगर हम देख लेते हैं तो ये वाला जो एक लेवल है नाइन जीरो फाइव जीरो के आसपास ये एक लेवल दिख रहा है हमें। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे जो है स्विंग लो से मैंने ऐसे एक लाइन ड्रॉ की है, ठीक है। तो ठीक है, एक रेंज हो गया नाइन जीरो फाइव जीरो के आसपास, तो इस तरीके से हम फिर उसके बाद नाइन थाउजेंड तो है ही हमारा स्ट्रॉन्ग वाला सपोर्ट, ठीक है। तो गाइज आप लोग जो है telegram channel पे ज्वाइन हो जाइए, मैं वहाँ पे डेली में अपडेट्स देते रहता हूँ कि क्या हो सकता है मार्केट में आज।
और हम लोग वहाँ पे लाइव में डिस्कशन करते रहते हैं कि क्या होगा, नहीं हो सकता है, कहाँ तक जा सकती है मार्केट। तो वहाँ हम लोग सीखने की भी कोशिश करते हैं लाइव में, चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सारा कुछ फ्री है, कोई चार्जेस वगैरह कुछ भी नहीं है, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग सीखते ही हैं। और मेरा ये जो ई एम ए वाला जो एनालिसिस है, इसकी वीडियोज़ मैंने पहले डाली हुई है बहुत सारी, आप जाके उसको देख लीजिए कि कैसे pure price action पे हम लोग काम करते हैं। और कोई भी यहाँ पे अभी तो मैंने कोई इंडिकेटर भी नहीं लगाया हुआ है, तो इस तरह का इस तरीके से मैं एनालिसिस करता हूँ। अगर कुछ इंडिकेटर रहेगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कि भैया ये जो इंडिकेटर है अच्छा काम करता है मार्केट आवर में, ठीक है। तो गाइज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को ग्रो कीजिए कि जल्दी से हम लोग चैनल को बढ़ाएं। और बहुत बहुत सारी चीज़ें जो है इस चैनल पे आने वाली हैं, आप लोग वेट कीजिए। और बहुत सारा ट्रिक है, टिप्स है, वो मैं इस पर पोस्ट करूँगा जल्दी ही, ठीक है। ओके गाइस, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।